साथियों नमस्कार। सुबह सुबह का शानदार नजारा और इस बीच एक सबसे बढ़िया खबर, जिस REET Certificate का आप पिछले दो महीने से इंतजार कर रहे थे वो सर्टिफिकेट आपको कल सुबह मिलना शुरू हो जाएंगे। हर एक जिले में इसके लिए अलग अलग सेंटर बनाए गए हैं, कुछ जिलों में ये पहुंच चुके हैं। अब तक राज्य के 11 जिलों में ये सर्टिफिकेट पहुंच चुके हैं, जहां कल सुबह वितरण शुरू हो जाएगा। लेकिन आपके जिले में कब पहुंचेंगे और कहां मिलेगा इस पर भी मैं चर्चा करूंगा। एक बार नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें और पुराने हैं तो यूं ही लाइक शेयर करते रहें। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस सर्टिफिकेट को प्राप्त करने के लिए आपको दो या तीन दस्तावेजों की जरूरत है। दो दस्तावेज इसमें सबसे महत्वपूर्ण है। चाहिए आपको एक ओरिजिनल आईडी, कोई भी एक आधार या फिर आपका मूल निवास या जाति प्रमाण पत्र या फिर आपका ड्राइविंग लाइसेंस जैसी कोई भी एक मूल दस्तावेज आपके पास होना जरूरी है, जिसके अभाव में आपको ये सर्टिफिकेट जारी नहीं किया जाएगा। और दूसरी चीज जो सबसे महत्वपूर्ण है कि बोर्ड ने एक परफॉर्मा रिलीज किया है। परफॉर्मा या एक प्रमाण पत्र है जिसमें आपको पूरी सूचनाएं भरनी है। वो फॉर्म आपको भरकर ले जाना है और उसी सूचना के आधार पर आपसे वो फॉर्म जमा कर लिया जाएगा। और एक आपकी जो ओरिजिनल फोटोकॉपी, उस ओरिजिनल आईडी की एक फोटोकॉपी भी आप साथ ले जाएंगे। ये दो दस्तावेज आप जमा कराएंगे तो तुरंत आपको वो सर्टिफिकेट इश्यू कर दिया जाएगा। इसके संदर्भ में रोल नंबर और संदर्भ संख्या एक दी जा रही है। उस संदर्भ संख्या को आपके जो संबंधित सेवा केंद्र है वहां पर अपडेट कर दिया गया है। और इसमें ग्यारह जो जिले हैं वहां पर तो ये वितरण सुबह ही शुरू हो जाएगा। इसमें मोस्टली सवाई माधोपुर के बारे में पूरी डिटेल आ चुकी है। सवाई माधोपुर के जो राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय वहां पर ये सर्टिफिकेट सत्रह तारीख मॉर्निंग से स्टार्ट हो रहे हैं। ऐसे ही अलग अलग जिले जैसे सीकर में एस के स्कूल में आपको संपर्क करना है। साथ ही साथ आप गुरु गोविंद सिंह स्कूल उदयपुर या फिर किसी अन्य आपके स्थान पर हैं, जिस जिस एरिया में हैं आप वहाँ के जो नोडल केंद्र है, जो पहले से बोर्ड के नोडल केंद्र काम कर रहे हैं, यहाँ बत्तीस जिलों की सूची भी मैं आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ, वहाँ पर आप देख लें। और वहाँ के फ़ोन नंबर भी मैं यहाँ देने की कोशिश कर रहा हूँ। उन फ़ोन नंबर पे आप कांटेक्ट करेंगे तो आपको संबंधित सेंटर की पूरी जानकारी मिल जाएगी। पहले केवल लेवल वन के प्रमाण पत्र तैयार हुए थे, उसके बाद लेवल टू के, अब दोनों के तैयार हो चुके हैं। तो सवाई माधोपुर से जो न्यूज़ आ रही है वहां पर दोनों लेवल के एक साथ आपको दिखाए जा रहे हैं सर्टिफिकेट और उसको सुबह वितरित करना शुरू कर दिया जाएगा संबंधित केंद्र पर। बाकी जिलों में देखें तो अजमेर और यहाँ आसपास के इलाके में इसका वितरण शुरू हो चुका है, लेकिन बीकानेर में सादुल स्कूल में आपको दो दिन बाद लगभग इसके आने की, पहुंचने की संभावना है, क्योंकि वहां अभी तक ये सर्टिफिकेट्स नहीं पहुंचे, अभी केवल ग्यारह जिलों में ही पहुंचे। तो निश्चित रूप से पहले दिन आपको पता है बड़ी संख्या में लगभग सात से आठ लाख स्टूडेंट्स को ये सर्टिफिकेट मिलेंगे। थोड़ी भीड़ भी होगी, अव्यवस्थाएं भी होंगी, तो आप अपने हिसाब से थोड़ी सी तैयारी करके जाएं, थोड़ा सा वहां पर आकलन कर लें कि कितनी संख्या में लोग वहां मौजूद हैं। भीड़ से बचने के लिए हो सकता है एक दो दिन थोड़ा सा आगे पीछे भी करना पड़े। पहले दिन आपकी भीड़ काफ़ी ज़्यादा रहती है।
आपका ज़्यादा समय बर्बाद नहीं हो, इसके लिए थोड़ा सा आपस में जो लोग वहाँ पहले जा रहे हैं उनसे तालमेल बिठा लें और जो मूल दस्तावेज जो मैं बता रहा हूँ वो और एक प्रपत्र जो फार्म है वो अगर आपके पास उपलब्ध नहीं है तो मैं टेलीग्राम पर उपलब्ध करा रहा हूँ उसको, और अगर यहाँ आज उपलब्ध हो गया तो आप वहाँ से लेकर उसकी प्रिंट आउट लेकर आप उसको भरकर ले जाएं, जिससे वहाँ पर बैठकर आपको समय बर्बाद नहीं करना पड़े। और इतनी बड़ी संख्या में प्रपत्र है तो ढूंढने में भी थोड़ा सा समय लगेगा। साथ ही साथ अभी पदों में बढ़ोतरी की बातें अभी भी चल रही है, अभी भी ईडब्ल्यूएस को लेकर जो मामला है वो थोड़ा सा गर्म है। समझ में कुछ लोग ये आ रहा है कि ईडब्ल्यूएस के जितनी बढ़ोतरी की तो अभी भी गुंजाइश है, क्योंकि एक तरफ उर्दू की भी डिमांड चल रही है पदों में बढ़ोतरी की, तो अगर पूरा ज़्यादा बढ़ोतरी न हो, कम से कम ईडब्ल्यूएस को जितने पोस्ट दी जा रही है वो बढ़ोतरी हो जाए तो भी अपने आप में वो एक बड़ी उपलब्धि मानी जाएगी। तो फिलहाल ये सर्टिफिकेट प्राप्त करिए। फॉर्म भरने को लेकर मैंने पूरा कंप्लीट वीडियो आपको प्रोवाइड किया था जिसमें क्या क्या इन्फॉर्मेशन चाहिए। मैरिज सर्टिफिकेट को लेकर बहुत से लोग परेशान हो रहे हैं। मैरिज सर्टिफिकेट का मैं स्पेशल वीडियो आपको शाम तक प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। और एक रिजर्वेशन किस तरह से मिलता है, बहुत से स्टूडेंट ये शिकायतें कर रहे हैं कि उनके संबंधित जिले में उसकी कैटेगरी की एक भी सीट नहीं दिखाई गई। इस पर मैं शाम को या कल और डिस्कस करूंगा। तब तक के लिए आप चैनल से लगातार जुड़े रहो और मेरा टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लें, जहां पर मीनिंगफुल इन्फॉर्मेशन आपको डायरेक्ट मिलती रहती है, पूरे दिन लगभग वो अपडेट होता रहता है। तो अभी के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें। धन्यवाद।